अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पे welcome कहती हूँ। आज जो नॉवल हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है Our Lady of Alice Bhatti, जिसको मोहम्मद हनीफ ने लिखा है। मोहम्मद हनीफ कौन थे? बेसिकली ब्रिटिश पाकिस्तानी राइटर हैं और इनकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो नवंबर 1964 है। प्रेजेंट टाइम यानी कि 2021 में मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रही हूँ, तो इस टाइम में इनकी एज जो है वो 56 ईयर्स है। ये प्रेजेंट टाइम में न्यूयॉर्क टाइम्स के लिए कॉलम लिखते हैं, उनके लिए काम कर रहे हैं और ये एक राइटर भी हैं। एज अ राइटर इन्होंने अब तक जो ग्रेटेस्ट वर्क पब्लिश करवाए, नंबर वन पे a case of exploding mangoes है, जिसके अंदर उन्होंने जनरल ज़िया को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया नेगेटिव वे में। मैंने उसका लेक्चर ऑलरेडी बना दिया हुआ है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कुछ इन्होंने शॉर्ट स्टोरीज भी लिखी। इनका सेकंड मेजर नॉवल जो है वो है our lady of Alice Bhatti. इसके बाद रिसेंटली इनका जो नॉवल पब्लिश हुआ था कुछ ईयर्स पहले, वो था रेड बर्ड्स। हर नॉवल के अंदर एक क्रिटिकल सिचुएशंस को डिस्कस करते हैं। अच्छा, अब एक और बात राइटर के अबाउट के राइटर जो है ये एक लिबरल राइटर है और स्ट्रांगली फेमिनिस्ट राइटर है। लिबरलिज्म को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं और फेमिनिज्म को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं। हालांकि एक मेल है, मेल होने के बावजूद भी इन्होंने इस novel Our Lady of Alice Bhatti के अंदर, इस नॉवल के अंदर एक फेमिनिज्म की स्ट्रांगली एग्जाम्पल प्रेजेंट की है, जिसमें दिखाया गया किस तरह से विमेन को एक्सप्लॉइट किया जाता है सोसाइटी के अंदर। ये नॉवल जो है ये माइनॉरिटी के ऊपर लिखा गया है। माइनॉरिटी मीन्स पाकिस्तान के अंदर वो लोग जो कि कम तादाद में रहते हैं उनको माइनॉरिटी कहते हैं। Majority means Muslims, minority means Christian हो गया, शिया हो गया, हिंदू हो गया, जो पाकिस्तान में रह रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान एक मुस्लिम कंट्री है, ठीक है। तो उन्होंने यहाँ पे दिखाया गया कि माइनॉरिटी के साथ क्या ट्रीटमेंट किया जा रहा है पाकिस्तान में, ठीक है। अब हम की फैक्ट्स की बात करते हैं तो सेटिंग जो दिखाई गई इस नॉवल की वो कराची दिखाई गई हुई है। स्पेलिंग मिस्टेक हो गई थी, आप ठीक कर लीजिएगा। कराची में Sacred Heart Hospital for all ailments इसकी बात की गई है, जो कि एक इंपॉर्टेंट प्लेस है अगेन। और अगेन एंड अगेन जो इसमें सेट, इसमें जो प्लेस रिपीट होगी वो फ्रेंच कॉलोनी की बात की जाएगी, ठीक है। डेट ऑफ पब्लिकेशन की बात करते हैं तो रैंडम हाउस इंडिया ने 2011 में इस नॉवल को पब्लिश करवाया था। मीन्स हम कह सकते हैं नॉवल जो है ये करंट अफेयर्स पे बेस्ड कर रहा है। मेन फोकस स्टोरी का है माइनॉरिटी राइट्स के ऊपर, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के ऊपर। इसके अलावा इसके अंदर एक ट्रेजेडी डिस्कस की गई है, ट्रेजेडी ऑफ लव स्टोरी। एक ट्रेजिक लव स्टोरी के बारे में बात की गई है इसके अंदर कि किस तरह से मिसअंडरस्टैंडिंग की बेस पे कैसे एक रिलेशनशिप डिस्ट्रॉय हो जाता है। मेजर थीम्स देखने वाले जो हम इसमें वो करप्शन का होगा, theme of love, faith and religious discrimination, feminism and gender issues. Spelling mistake है, फिर ठीक कर लीजिएगा आप। Class differences, law and order in Karachi, religious issues, फिर मिस्टेक है। और प्रोटैगोनिस्ट इसके अंदर होगी हमारे पास एलिस भट्टी। एलिस भट्टी कौन है आगे डिस्कस करते हैं। पहले हम बात करते हैं टाइटल के सिग्निफिकेंस की। Our Lady of Alice Bhatti, our lady किसे कहते हैं? क्रिश्चियनिटी के बिलीव्स के अकॉर्डिंग जो वर्जिन मैरी है, जिसको हम लोग, जिनको हम लोग हजरत मरियम कहते हैं, तो क्रिश्चियनिटी के बिलीव्स के अकॉर्डिंग जो वर्जिन मैरी है बेसिकली उनकी और लेडी है।
इसके टाइटल के अंदर जो ये वर्ड और है ना, ये बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। क्यों? इसको डिफरेंट वेज में इंटरप्रेट किया जा सकता है। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया क्रिश्चियन थियोलॉजी के बिलीफ्स के अकॉर्डिंग जो और लेडी है वो कह-, कहते हैं ये लोग Madonna, Madonna means mother of Jesus Christ, means उसे वर्जिन मैरी। तो टाइ-, टाइटल जो ये और लेडी राइटर ने यूज़ किया ना, बेसिकली ऑनरिफिक टाइटल है, एक बहुत ज़्यादा इज्जत वाला टाइटल। और राइटर ये टाइटल एसोसिएट कर रहा है एलिस भट्टी के साथ, एक आम लेडी के साथ, और लिंक्ड करके वो एलिस भट्टी को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दे रहा है, ठीक है। टाइटल जो है वो रिलीजियस जो सिग्निफिकेंस है इस नॉवल के अंदर वो भी हाईलाइट कर रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें our lady of Alice Bhatti on the whole, तो टाइटल में यूज किया गया एलिस भट्टी एक लेडी का नेम, और राइटर यहाँ पे लेडी का नेम यूज करके अगेंस्ट जो फीमेल है उनको सुपीरियर रैंक दे रहा है। और टाइटल के थ्रू राइटर यहाँ पे जो स्टेटस ऑफ माइनॉरिटी है, प्लेस ऑफ वुमेन है, उनको हाईलाइट कर रहा है, क्योंकि ये जो नॉवल है बेसिकली एक सोशल सटायर है, एक स्ट्रांगली सोशल सटायर है। और जैसे कि टाइटल यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है कि our lady of Alice Bhatti means उसे लगता है कि इसके अंदर एक ऐसी खातून दिखाई गई है, एक ऐसी औरत दिखाई गई है जो कि बहुत ज़्यादा रिलीजियस है, लेकिन ऑन the whole हम लोगों को एक ऑपोजिट व्यू देखने को मिलेगा, जिसमें हम देखेंगे कि किस तरह से सोसाइटी जो है एक पुअर नर्स को एक्सप्लॉइट कर रही है, लेकिन टाइटल ने उसी पुअर नर्स को जो कि माइनॉरिटी से बिलोंग करती है एक सुपीरियर रैंक दे दिया है बाय यूजिंग this title. जैसा कि हम लोग इसका एपिलॉग होगा उसके अंदर भी देखेंगे। ये होगी टाइटल की सिग्निफिकेंस। अब हम बात करते हैं करैक्टर्स की। नंबर वन है एलिस भट्टी, जो कि एक नर्स होगी इसके अंदर, और वो सेक्रेड हार्ट हॉस्पिटल में काम कर रही है। डिटेल जब नो-, हम नॉवल की समरी डिस्कस करेंगे तब साथ-साथ डिस्कस करते जाएंगे इसकी डिटेल को। और इसका जो फादर है वो जोसेफ भट्टी है, इसकी शादी टेडी भट्ट से होती है। इसके दोस्त का नाम नूर है, नूर एक वार्ड बॉय है जो कि सेक्रेड हार्ट हॉस्पिटल के अंदर काम करता है। और इसके अलावा जब ये नॉवल का स्टार्ट होता है तो नॉवल के स्टार्ट में ये फोर्थ ग्रेड नर्स के लिए इंटरव्यू देने के लिए गई है। जब ये इंटरव्यू, इंटरव्यू देने गई है तो वहाँ पे जो इंटरव्यूअर बैठे हैं उनमें ऑर्थो सर है, सीनियर सिस्टर हिना अलवी है, डॉक्टर जेम्स पेरेरा है, ये बैठे हुए हैं, इंटरव्यू करते हैं इनका, जो कि इन रियलिटी इंटरव्यू नहीं कर रहे, इसको सामने बिठा के एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। किस तरह से? क्योंकि ये तीनों के तीनों करंट इश्यूज के अबाउट बात कर रहे होते हैं, ना कि वो एलिस भट्टी से इंटरव्यू कर रहे होते हैं। अपनी बातों में मगन है, सामने एक लड़की को बिठाकर, और जो कि माइनॉरिटी रैंक से बिलोंग करती है, जो कि एक क्रिश्चियन है। नॉवल के स्टार्टिंग में दिखाया गया कि जब एलिस भट्टी इंटरव्यू देने के लिए आती है तो सीनियर सिस्टर हिना अलवी जो है वो पान चुबा रही होती है और कोई भी इंटरेस्ट शो नहीं कर रही होती है। जो डॉक्टर जेम्स परेरा है ये सी एम ओ है, basically C M O means chief medical officer है, ये भी बैठे हुए हैं। और ये हॉस्पिटल के कौन है? सी एम ओ, सॉरी कौन से हॉस्पिटल के हैं? सेक्रेड हार्ट एलिमेंट हॉस्पिटल। अब उसके बाद नॉवल में जो इंटरव्यू करने वाले हैं एलिस भट्टी से वो होंगे सर ऑर्थो। एनी how इसके बाद जो नेक्स्ट करेक्टर है वो है नूर का। नूर एलिस भट्टी के साथ जेल में भी रहा हुआ है। जी बिल्कुल, एलिस भट्टी और नूर दोनों जेल में भी रहे थे। और ये हमें राइटर की फ्लैशबैक की टेक्निक्स पता लगेगा कि जब ये बार बार पास्ट की भी बातें करेंगे कि पहले ऐसा हुआ था तो ऐसा हुआ था। एलिस भट्टी पे एक ब्लेम कर दिया गया था कि एलिस भट्टी ने एक मर्डर किया है, तो इस बेस पे एलिस भट्टी को 18 मंथ की सजा हुई थी कि इसने जेल में वो टाइम स्पेंड करना है, लेकिन एनी how उसकी सजा कम हो गई थी। नूर भी उस जेल में था अपनी माँ जैनब के साथ। नूर की मदर जैनब है, उनकी तबीयत बहुत कम बहुत ज़्यादा ख़राब दिखाई गई है। नूर जब वार्ड बॉय के तौर पे यहाँ पे काम कर रहा है तो जैनब भी उसकी मदद, यानी कि जो नूर की मदर है उनकी भी यहाँ पे हेल्प की जा रही है, उनकी लुक आफ्टर किया जा रहा है, यहाँ पे फ्री ट्रीटमेंट किया जा रहा है। इंस्पेक्टर मलंगी का करेक्टर है एक, जो कि इसमें जी स्क्वाड नेम का एक ग्रुप है, उनका लीडर दिखाया गया हुआ है। ये एक नेगेटिव करेक्टर प्रेजेंट किया गया इसके अंदर। और टेडी बर्ट जो कि हस्बैंड होगा एलिस भट्टी का इस नॉवल के अंदर, उसका टाइटल जूनियर मिस्टर फैसलाबाद भी रखा गया हुआ है, जो कि उसने थ्री इयर्स अगो गेन किया था। ठीक है, तो अब डॉक्टर मलिक का एक करेक्टर है। डॉक्टर मलिक जो है यहाँ पे ऐसे करेक्टर होगा जो कि टेडी बर्ट को और इंस्पेक्टर मलंगी को अबू जर नेम का एक करेक्टर इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा इस नॉवल के अंदर। उसके अबाउट मेडिको लीगल सर्टिफिकेट बनाने का कहेंगे ताकि इससे प्रूव हो जाए कि अबू जर टेररिस्ट है, लेकिन ये इनकार कर देते हैं। ठीक है, तो इनका एक थोड़ा सा रोल दिखाया गया है बस। अब हम बात करते हैं अपनी मेन जो स्टोरी है उसके अबाउट, क्योंकि जब हम स्टोरी पढ़ेंगे तो हम लोग को करेक्टर साथ साथ अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। अब होता क्या है, जब ये नॉवल स्टार्ट होता है तो नॉवल के स्टार्ट की जो बिल्कुल स्टार्टिंग कोटेशन है मैं वो पढ़ती हूँ। अच्छा, Less than three minutes in front of the interview panel, and Alice Bhatti knows in her heart that she is not likely to, likely to get the job advertised as replacement junior nurse grade 4. A sharp tingling in the back of her neck warns her that not getting the job might not even be the worst thing that could happen here. No questions have been asked yet, but she knows that all the preparation, her stretched white uniform, the new file, a faint smudge of mud brown lipstick, breathing exercises she has done to control her jumpy heart, even the banana she ate on the bus to stop her stomach from rumbling, all seems like wasted investment, halal money down the haram drain, as her father Joseph Bhatti had put it. अच्छा, यहाँ पे स्टॉप करती हूँ। अब बिल्कुल जब स्टार्ट है वो बताया गया कि एक लड़की है जिसका नाम है एलिस भट्टी, वो आई हुई है इंटरव्यू देने के लिए, और इंटरव्यू क्या है, replacement junior nurse grade 4। इस पोस्ट के लिए वो इंटरव्यू देने के लिए आई हुई है, लेकिन अब तक उससे कोई भी सवाल नहीं पूछा गया।
फिर वो बात करते हैं अपने फादर की, इसके फादर का नाम है जोसेफ भट्टी। जोसेफ जो है ये मुस्लिम नेम नहीं होता, ना ये इंडियन नेम होता है, ना ये हिंदू का नेम होता है। तो क्लियर हो रहा है कि क्रिश्चियन नेम है, ठीक है। जोसेफ भट्टी, जोसेफ जो है बड़ा रिस्पेक्टेबल नेम माना जाता है क्रिश्चियनिटी के अंदर, और ये किसका नेम है? एलिस भट्टी के फादर का। वो कहता है these Muslas will make you clean their shit and then complain that you stink, he had said, and our own brothers at the secret, they will educate you and then ask you why you stink. अब यहाँ पे क्या गया, दिखाया गया है? मार्जिनलाइजेशन का एलिमेंट दिखाया गया है। और मुसलास ये जो है ना, ये एक इंसल्टिंग वर्ड होता है मुस्लिम के लिए। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि क्रिश्चियन भी है वो मुस्लिम के लिए इंसल्टिंग वर्ड यूज कर रहे होते हैं, क्रिश्चियन क्रिश्चियंस के लिए भी चूड़ा का वर्ड यूज करेंगे, और मुस्लिम्स जो है वो भी क्रिश्चियंस को एक्सप्लॉइट कर रहे होते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे वाले एलिमेंट भी देखेंगे। कहते हैं ये मुस्लास जो है ना, ये खुद पहले जो है गंद फैलाते हैं, फिर हमसे साफ करने का कहते हैं, फिर हमें कहते हैं कि तुम लोग से स्मेल आती है। तो ये जो कोटेशन है ये मार्जिनलाइजेशन को भी एक्सप्लेन कर रही है, एक्सप्लॉयटेशन को भी एक्सप्लेन कर रही है, डिस्क्रिमिनेशन को भी एक्सप्लेन कर रही है। तो एनी how present time में ये कहाँ पे थी? ये बेसिकली इंटरव्यू देने के लिए आई हुई है ग्रेड फोर के नर्स के लिए, और बड़ी कंफ्यूज है कि क्या इसको इंटरव्यू के लिए जाना चाहिए, क्या इसको चाहिए कि इसको इंटरव्यू ले लिया जाए। एनी how अब इसके पास एक फाइल है, उस फाइल के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक एप्लीकेशन है जो कि जॉब एप्लीकेशन की कॉपी है और कुछ भी नहीं है इसके पास। अब जब ये इंटरव्यू देने के लिए गई हुई है तो जो थ्री मेंबर्स हैं इंटरव्यू पैनल के ऊपर, जिनमें मैंने आपको बताया senior sister Hina Alvi, doctor James Pereira और ऑर्थो सर, ये तीनों अपनी बातों में ही मगन है, उसके कोई भी इंटरव्यू के कोई क्वेश्चंस नहीं कर रहे। और इनमें हेडशिप किसकी चल रही है? हेडशिप ऑफ डॉक्टर ऑर्थो, ठीक है, ऑर्थो सर ऑर्थोडॉक्सी से निकला है, और ऑर्थोपेडिक को भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पे डॉक्टर्स के बारे में बात की जा रही है, तो ऑर्थोपेडिक सर जो हैं वो बिजी हैं किसके अंदर? करंट अफेयर्स की बातें करने के अंदर, किन के साथ? परेरा के साथ और सिस्टर हिना अलवी के साथ। और सिस्टर हिना अलवी क्या कर रही हैं उस टाइम पे? वो भी अपने मुंह के अंदर पान लेके पान को चुबा रही हैं, कोई ध्यान नहीं दे रही किसकी तरफ? एलिस की तरफ। तो it means हम कह सकते हैं इसमें फेमिनिज्म तो है, लेकिन इसमें फीमेल भी फीमेल को एक्सप्लॉइट कर रही है। जैसे हम टेक्स्ट पे लिखा है, senior sister sister Hina Alvi sits on the interview panel with a paan tucked in the right side of her mouth, her tongue occasionally licking the crimson juice before it can become a dribble. फिर एलिस कहती है इन सब के अंदर जो डॉक्टर परेरा है ना, चीफ चीफ मेडिकल ऑफिसर है इस हॉस्पिटल के, वो अकेली होप थे एलिस के लिए। फिर नरेटर बताता है कि जो इन सब में ऑर्थो सर थे वो आए हैं, वो सामने आके बैठे हैं, उन्होंने अपने हाथों में हाथ डाले हैं, हाथों में हाथ डाल के बैठ गए और उन्होंने फिर मेरा इंटरव्यू करना शुरू किया, और वो भी डेरोगेटरी वे, वे में, नेगेटिव वे में, मुझे टीज करते हुए। और राइटर ने यहाँ पे फिर से क्रिटिसाइज किया रिलीजन को, कहता है The great diamond-shaped mark on his forehead is a testament on his five times a day prayer routine, but his designer God belongs to in some kafir fantasy. My job is to cure people, to cure them at the worst of times. I do not decide when someone is going to die. He does. He raises his forefinger towards the ceiling. Alice Bhatti looks at the ceiling fan in confusion. Put your faith in Philip, it says. तो बेसिकली यहाँ पे वो क्रिटिसाइज किस तरह कर रहा है, कहता है इसके जो फोरहेड है ना वहाँ पे मेहराब बना हुआ है, लेकिन बाद में कह रहा है कि ये एलिस भट्टी को डेरोगेटरी वे में क्रिटिसाइज करते हुए, नेगेटिव वे में उसको देखते हुए इंटरव्यू कर रहा है। फिर इसी चैप्टर में ना एलिस डॉक्टर ऑर्थो जो है उनको कंपेयर करती है लिजर्ड के साथ, कहते हैं जिस तरह लिजर्ड घूरती रहती है ना, बिल्कुल वैसे डॉक्टर ऑर्थो घूरी जा रहा था। अब इसी के दौरान ना बाहर एक पुलिस वैन आ जाती है। अब पुलिस वैन के आने के साथ चैप्टर टू स्टार्ट होता है। उस वैन के अंदर इंस्पेक्टर मलंगी होता है, वो टेडी बट के साथ आया होता है। इंस्पेक्टर मलंगी के बाद बताया, बारे में बताया गया कि जेंटलमैन स्क्वाड नाम का एक ग्रुप है जिसको जी स्क्वाड भी कहते हैं, उसका ये हेड है और ये सिक्सटी ईयर्स का है, सॉरी, और इसको सिक्सटी ईयर्स हो गए हुए हैं पुलिसिंग की एक्सपीरियंस में। जैसे कि मैंने बताया था सेटिंग कराची की दिखाई गई हुई है, यहाँ पे लिखा है sixty years of policing experience in the city of Karachi. इसकी करेक्शन करें, सिक्सटी नहीं थर्टी सिक्स आएगा। अब यहाँ मैंने जेंटलमैन स्क्वाड की बात की, जी स्क्वाड की बात की, ये एक्चुअली में है क्या? It is a crew of reformed rapists, torturers, sharpshooters and generally the kind of investigators who can recognize a criminal by looking at the way he blows his nose or turns a street corner. Means to say, ये कोई कितनी हम लोग के लॉ ने इसको प्रूव किया हो या कोई ऑफिशियल ग्रुप हो, ये कोई ऑफिशियल ग्रुप नहीं है, ये अनऑफिशियल ग्रुप है, इसका किसी भी रजिस्टर के अंदर नेम नहीं है। इनका मेन काम क्या है, जैसे कोटेशन में लिखा है, the gentleman squad is a group of like minded police officers, not really an entity commissioned by any law enforcing authority. The name of the unit does not exist on any official register, on letterhead or websites. There are no annual audits or medals for bravery. It does not hold press conferences to unveil the criminals it catches or kills, or more often catches and then kills. It is a group of gentlemen who not given to any flights of literary imagination have decided to call themselves the Gentleman's Squad. It is a crew of removed rapists. I have got three grown-up daughters now, you know.
Tortures, it's a science not an art. Sharpshooters, monkey, really, as we spend half our lives perched on rooftops and trees, and generally the kind of investigators who can recognize a criminal by looking at the way he blows his nose or turns a street corner. They have survived together for such a long time because they believe in giving each other space. They come together for a good cause like they have today and then disperse to pursue their own personal lives. हम कह सकते हैं कि इनका सोसाइटी के अंदर एक नेगेटिव रोल है, एक पॉजिटिव रोल नहीं है, ठीक है। ये टॉर्चर करते हैं, लोगों को पकड़ते हैं और मारते हैं, पकड़ते हैं और मारते हैं। अब इंस्पेक्टर मलंगी हॉस्पिटल में आया किसके साथ है? टेडी बर्ड के साथ, जो इसका न्यू इन्फॉर्मर है, जिसने थ्री इयर्स पहले ही एक टाइटल अर्न किया जिसका नाम है जूनियर मिस्टर फैसलाबाद। ये दोनों के दोनों हॉस्पिटल जाते हैं। किसके लिए जाते हैं? जाते हैं मेडिको लीगल सर्टिफिकेट लेने के लिए डॉक्टर मलिक से against the terrorist Abu Zar. Inspector Malangi कहता है कि उनको चाहिए इस अबूजर के अगेंस्ट एक मेडिको लीगल सर्टिफिकेट। वो कहता है कि ये मैन जो है रिस्पॉन्सिबल है गार्डन ईस्ट अटैक का, और इनके मुताबिक जो है ना ये एक रियल कल्प्रिट ही है, this terrorist is real culprit. अब डॉक्टर मलिक जो है वो कहता है मैं इसके अगेंस्ट तो तुम्हें तुम्हें कोई सर्टिफिकेट नहीं दे सकता जब तक मैं इसकी इंजरी ना देख लूँ, मैं कोई और इंजरी किसी के ना देख लूँ, क्योंकि अगर इंजरी होगी तभी मैं इसको रिकॉग्नाइज कर सकूंगा एज अ टेररिस्ट। तो इसी बेस पे फिर इसको वो प्रूफ करने के लिए कि बंदा टेररिस्ट ही है, अबू जर सॉरी मलंगी जो है वो क्या करता है, वो टेडी बर्ड को कहता है जाओ जाकर अपने थंब के ऊपर इंजरी दे के आओ। टेडी बर्ड जाता है नूर के पास, उसे कहता है कि मुझे मेरे थंब पे इंजरी चाहिए। वो शूट करता है, अब उसका थंब इंजर्ड हो जाता है। मीन्स टू से एक बंदा अबू जर उसको टेररिस्ट प्रूव करने के लिए जो बंदा मलंगी है वो मलंगी टेडी बर्ड को अपनी ही फिंगर पे इंजर्ड करने के लिए भेज रहा है। अब नूर के पास जाता है टेडी बर्ड, नूर कौन है? एक वार्ड बॉय है, और वहां पे जाकर वो अपने थंब पे शूट कर लेता है। शूट करने के बाद इसको थंब इंजरी हो गई। फिर इसके बाद जो नूर है वो कौन था? नूर के बारे में बताया गया कि जब नूर इस हॉस्पिटल में आया था तो वो फोर्टीन ईयर्स ओल्ड था, वो पेल था, स्किनी था, एक स्टिक की तरह, लेकिन प्रेजेंट टाइम में वो सेवनटीन ईयर्स ओल्ड का है। नूर कहाँ से आया था? नूर बेसिकली बोर्स्टन जेल थी, उस जगह पे था अपनी मदर जैनब के साथ। इसकी मदर की तबीयत बहुत ख़राब है। दोनों ने अपना एक टाइम पीरियड कुछ ईयर स्पेंड किया है बोर्स्टल जेल के अंदर। Full name Borstal jail for women and children. इस टाइम पे इस जगह पे अपना टाइम स्पेंड किया है। अच्छा, अब सेवनटीन ईयर्स का है और सेवनटीन ईयर्स में कहाँ पे है ये? इस हॉस्पिटल के अंदर ही।
और नूर बताता कि जब वो 14 इयर्स का था, जब वो उस हॉस्पिटल जेल के अंदर था, तब एलिस भट्टी भी वहाँ पे थी। एलिस भट्टी ने इसको डॉक्टर परेरा का एड्रेस दिया था और कहा था वहाँ जाके इससे मिलना। और जब इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया था डॉक्टर परेरा को, तो कहा गया था Doctor Pereira was a dog, it was told to Noor. और नूर जब हॉस्पिटल में आया था ना, उसको इंग्लिश के दो वर्ड्स आते थे, उनमें से एक एक्सक्यूज मी वर्ड था। तो कहता मेरी जो लुक थी वो बेगर लुक थी, मैं बेगर लुक के साथ अपनी मदर के साथ यहाँ पे आया तो डॉक्टर परेरा को मैं मिला, मैंने उनको कहा एक्सक्यूज मी। ये वर्ड सुन के डॉक्टर परेरा ने मेरी तरफ ध्यान दिया और मुझे अंदर के अंदर ले आए थे और मुझे यहाँ पर उन्होंने जॉब दे दी थी। शुरू में मुझे जॉब जो दी थी वो थी admissions and discharges, donations and expenditure की। अब उसके बाद कहता है फिर दोबारा आता है नूर प्रेजेंट में। नूर कहता है कि जब मैं इस हॉस्पिटल में था, यानी कि जब एलिस का इंटरव्यू हो रहा था, और उस टाइम पे मैं इन कोलीग्स के बिल्कुल साथ ही बैठा हुआ था। स्टोरी जो है ना वो नरेशन शिफ्ट हो रहा है, ठीक है, कभी वहाँ पे जा रहा है जहाँ पे टेडी बट आता है, कभी एलिस भट्टी के आने पे आता है, ठीक है। तो नरेशन शिफ्ट हो रहा है, कंफ्यूज नहीं करना अभी आपने अपने खुद को कि पहले क्या होता है, एलिस आई थी, उसका इंटरव्यू चल रहा था, उसके बाद क्या एक पुलिस वैन I, police van के अंदर टेडी बर्ड था और टेडी बर्ड के साथ मलंगी था। फिर उसने कहा मेरे थम, मुझे थंब इंजरी चाहिए। उस थंब इंजरी के बाद नूर के बारे में बताया कि नूर कौन है, ठीक है। फिर नूर अब क्या बता रहा है, नूर बता रहा है कि जब एलिस का इंटरव्यू हो रहा था तब मैं भी उस कुलीग के साथ बैठा हुआ था। कौन से कुलीग थे वहां पे? परेरा था, परेरा के बाकी कुलीग्स यानी कि सिस्टर हिना भी और डॉक्टर ऑर्थो, ये बैठे हुए थे आपस में। तो कहता मैं, मैं, मैं भी वहां पर था। तो मेरा, मेरा ये मानना था कि जो है ना एलिस भट्टी, उसको अपॉइंट कर लिया जाए, एलिस को भी ये जॉब मिल जाए, क्योंकि एलिस ही रीजन था इसके यहाँ पे अपॉइंट होने का, क्योंकि एलिस ने इसको डॉक्टर परेरा के लिए अ, अ, मतलब उनका एड्रेस दिया था, उनसे मुलाकात का जो इन्फॉर्मेशन थी वो प्रोवाइड की थी। तो कहता मैं यहाँ पे एलिस की वजह से ही हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि एलिस भी यहाँ पे अपॉइंट हो जाए। और नूर खुद यहाँ पे बड़ी टफ लाइफ गुजार रहा है, दिन में उसको बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है और रात में उसको अपनी माँ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। फिर नूर बताता है कि जब नूर यहाँ पे आया था हॉस्पिटल के बाहर तो डॉक्टर परेरा थे। Doctor Pereira has picked him and his mother from outside the gates of the Sacred Heart Hospital, ignoring hundreds of patients waiting under the old doctor. कहता ये वो पर्सन थे जो मुझे अंदर लेके आए थे और मैं इनके लिए क्या था, टिकट टू सेल्वेशन था। फिर फर्दर नूर के बारे में और बताया जा रहा है कि नूर जो है एक पुअर बॉय नहीं है, लेकिन ये एक वार्ड बॉय है। इसका नेम एम्प्लॉयज़ की लिस्ट में तो नहीं है, लेकिन इसको एम्प्लॉयज़ से ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी गई हुई हैं, सर्विसेज भी इसको ज़्यादा दी गई हुई हैं और इसकी सर्विसेज जो है वो एक्नॉलेज्ड है। और ज़ैनब इसकी जो मदर है उसको बेस्ट पॉसिबल मेडिकल फैसिलिटीज़ दी गई हुई हैं यहाँ पे हॉस्पिटल के अंदर। और बताता है कि यहाँ पे ऐसा ट्रीटमेंट किया जा रहा है नूर के साथ करप्शन को हाईलाइट किया जा रहा है यहाँ पे कि जब डॉक्टर्स अपने काम में बिजी थे और गार्डन ईस्ट अटैक हुआ था ना, गार्डन ईस्ट बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, तब डॉक्टर्स अपने काम में बिजी थे और 143 पेशेंट्स थे वहाँ पे। तो नूर जो कि एक डॉक्टर नहीं है, वो भी लोगों के साथ मिलके स्टिचेस करता था। लोगों, ये जो जितने लोगों के अटैक हुए थे, जो लोग बीमार हुए थे, जख्मी हुए थे, उन सबके स्टिच नूर भी लगाता रहा है। इवन के पोस्टमार्टम्स में बड़ी हेल्प की है इसने। He help in doctor John Malik postmortems. They also charge the relatives of the deceased 500 rupees for not carrying out postmortems. अब यहाँ पे एक और करप्शन हाईलाइट की है कि जो पोस्टमार्टम नहीं लेके आते थे ना, वो उनसे भी 500 रुपीज चार्ज किया करते थे। मीन्स से साथ साथ यहाँ पे हॉस्पिटल की करप्शन को भी हाईलाइट किया जा रहा है। साथ में ही जो नूर है वो कहाँ से आया था, 14 एज का था, और जब यहाँ पे आप 17 एज का है, अब वो यहाँ पे वार्ड बॉय है, उसकी मदर का नाम ज़ैनब है, ज़ैनब बीमार है, अच्छी सर्विसेज दी जा रही हैं वगैरह वगैरह, सब कुछ साथ साथ हाईलाइट किया जा रहा है। फिर इसी चैप्टर में डॉक्टर मलिक पूछता है नूर से, if your jail birds bird has got the job, कि जो एलिस भट्टी है क्या उसको जॉब मिल गई है। फाइनली डॉक्टर मलिक शाउट करता है, बताता है कि जितनी भी जेल बर्ड्स थी उनको यहाँ पे जॉब मिल गई, मीन्स उसे एलिस भट्टी की यहाँ पे अपॉइंटमेंट हो जाती है। चैप्टर 4 स्टार्ट होता है। चैप्टर 4 के अंदर हम देखते हैं कि एलिस भट्टी अपने फर्स्ट विजिट के लिए जाती है चरिया वार्ड में, अकेले जाती है। जब चरिया वार्ड में जाती है वहाँ पे जितने भी पागल होते हैं वो तंग करते हैं, बेसिकली वहाँ पे सारे साइकोलॉजिकल पेशेंट होते हैं। सिस्टर हिना अल्फी थी, उसने इसको एक क्लिपबोर्ड दिया और कहा जितने भी चरिया वार्ड के अंदर बॉयज हैं उन सबकी अटेंडेंस वगैरह लेके आनी है। These boys in Charia ward are suffering from what everyone suffers from life. ठीक है, अब वो वहाँ पे जाती है, अब सारे के सारे जो पागल होते हैं वहाँ पे, उसको centre of mental and psychological disease, ठीक है, ये वर्ड वहाँ पे रिटर्न किया होता है, यानी कि एक पागल ने वहाँ पे फिंगर के साथ एक वर्ड लिखा होता है, एक फ्रेज लिखा होता है, उस फ्रेज पे लिखा होता है the centre of for mental and psychological disease, ये लिखा होता है वहाँ पे। एनी how जब ये वहाँ पे जाती है चरिया वार्ड के अंदर तो वो सारे लोग जितने भी वहाँ पे मेंटल होते हैं वो इसको तंग करना शुरू कर देते हैं, दर्द और दवा और दर्द और दवा और दर्द और, ठीक है, ये फ्रेज बोलते हैं। और दूसरा इसको उठाता है, हवा में फेंकते हैं, मीन सारे इसको ह्यूमिलेट करते हैं वहाँ पे, सब मर्द मिलके इसको तंग करते हैं। तो ये वहाँ से चीखता मारते चीख मारते हुए भाग के बाहर आती है, तो बाहर जो है वहाँ पे टेडी बट होता है। टेडी बट इसको रेस्क्यू करता है, इसको बचाता है इन सब पागलों से। फिर चैप्टर 5 शुरू होता है। नूर अपनी मदर का अच्छे से ख्याल रख रहा होता है। इसकी मदर एक टीबी पेशेंट होती है और वो सेक्रेड हार्ट हॉस्पिटल के अंदर ही है। अपनी माँ का फेस साफ करता है, इसके मुंह से जो मक्खियाँ इसके ऊपर आ रही होती है इसके मुंह के ऊपर, वो भी साफ करता है। एलिस भट्टी बिल्कुल साथ ही बैठी होती है नूर के और इसकी माँ के।
नूर कहता है मैं अपनी माँ के लिए बड़ा परेशान हूँ। तो एलिस बताती है मैं समटाइम्स ना मैंने कलिमा ये भी पढ़ा पेशेंट्स के लिए अगर पेशेंट मुस्लिम्स हों, तो यहाँ पे क्रिश्चियन होके वो कलिमा की पावर को रिफ्लेक्ट कर रही है। फिर नूर जो है वो बताता है कि तुम्हारे फादर भी ना मिस्टर भट्टी जो हैं वो भी स्टमक की पेन का, स्टमक अल्सर का ना कुरानिक वर्सेस से ट्रीटमेंट किया करते थे। कहती मुझे याद है कि जब तुम जेल में थी और तुम्हारी जो बेल की बात करनी थी तो तुम्हारे फादर ने डॉक्टर एक थे लॉयर एस एम कादरी, यहाँ मैंने नेम लिखा हुआ है, वो उसके पास गए थे उसको लेने के लिए कि आके तुम्हारी जो बेल हियरिंग है वो सुन सके। तो उन्होंने कहा था मेरे स्टमक अल्सर है, मेरी तबीयत नहीं ठीक, मैं नहीं आ सकता। तो उस ड्यूरेशन पे तुम्हारे फादर ने सूरह नसर की आयात पढ़ के, सूरह असर की आयात पढ़ के उनके ऊपर उनका इलाज किया था और ये होली कुरान की वर्सेस थी। और यहाँ पे कोटेशन है, the lawyer feels surprised that a chura is reciting the Holy Quran. Joseph Bhatti the Chura is one of the first sewer cleaner in the French colony Karachi. Not many are born with the instinct to smell sewer and tell what's blocking it. He is retired now, but they still call him when they cannot figure out what is stuck in the bowels of gutter, of a gutter. He has ri-, ris-, risen to the top, uh, through passion, dedication and nurtured talent. Anyhow, अब यहाँ पे बताया गया कि जो वर्ड चूड़ा है वो एक डिस्क्रिमिनेटिंग वर्ड है और डिस्क्रिमिनेटिंग वर्ड यूज करते हुए यहाँ पे वो अप्रिशिएट कर रहा है उसकी एबिलिटीज़ को भी कि किस तरह से उसने ट्रीटमेंट कर दिया और किस तरह से उसको सूरह असर की आयात भी आती थी। और कहता बेशक ये चूड़ा है, ठीक है, उसने वर्ड यूज़ किया, लेकिन उसके बावजूद भी इसकी एबिलिटीज़ क्या थी, सोसाइटी को क्लीन करता था। हालांकि ये रिटायर्ड हो चुका था, इसके जॉब का टाइम पीरियड मुकम्मल हो चुका था, फिर भी ये का, अपना काम अच्छा करता था। फिर इसके बाद जो एलिस भट्टी है उसके जेल में रहने की वजह बताई कि वजह क्या थी कि इसके ऊपर ब्लेम कर दिया गया था कि इसने एक मर्डर किया है। अब जब इसके ऊपर मर्डर का इल्ज़ाम लगा दिया गया था तो इसी बेस पे इसको 18 मंथ के लिए प्रिजन में डाल दिया गया था। लेकिन एनी how इसका फादर जब आता है और इसका फादर आके जब लॉयर को साथ आता तो इसकी जो पनिशमेंट थी उसमें 4 मंथ की कमी कर दी जाती है और ये 14 मंथ बाद ही वापस आ जाती है। अब इसके बाद जब नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होता है तो उसमें दिखाया गया है कि एक गाड़ी आती है, उस गाड़ी के ऊपर जो नंबर प्लेट है उस पर लिखा होता है डेविल ऑफ the desert. एक अपर क्लास फैमिली की वो कार थी और वो कार व्हीकल जो है बड़ी वीआईपी व्हीकल थी और उस कार से एक बहुत वेल्दी लेडी होती है उनको यहाँ पे लाया जाता है। इसी ड्यूरेशन में सिस्टर हिना और आपस में एलिस भट्टी बात कर रहे होते हैं फातिमा जिन्ना के अबाउट। वो कहते हैं sister Hina is in conversation with Alice on history and on Fatima, Fatima Jinnah. She says that Fatima Jinnah was a doctor, a dentist by profession.
If his brother was father of the nation then they should not called her mother of the nation, but the suitable title was sister of the nation. यहाँ पे क्योंकि ये खुद भी सिस्टर्स थी तो इसीलिए फातिमा जिन्ना को भी सिस्टर के लिए हाईलाइट कर रहे थे और एलिस इसके ऊपर एग्री होती है। अच्छा, इसके बाद वो जो वेल वेल्दी लेडी आई होती है ना, वो जो वीआईपी व्हीकल में आई होती है, उसके साथ दो आदमी भी होते हैं। वो आदमी ना आपस में कार्ड्स खेल रहे होते हैं और जब वो कार्ड्स खेल रहे होते हैं उनमें से एक का कार्ड नीचे गिर जाता है, तो वो एलिस को कहता है क्या तुम मुझे वो कार्ड उठा के दे सकती हो? एलिस उसे कार्ड उठा के देती है तो वो उसे इनाम के तौर पे ना थाउजेंड का नोट देता है। और उसके बाद ये जो लड़का होता है ना जो उससे मतलब पहले थाउजेंड रुपीज़ रिवॉर्ड के तौर पे देता है, वो बाद में ना इसको टीज करता है एलिस को। और एलिस यहाँ पे रियलाइज करती है that all her struggles and dreams will die in this VIP room. और वो एलिस को इतना टीज करता है, एलिस खुद को बचाने के लिए उसके ऊपर अटैक कर देती है। फिर यहाँ से चैप्टर नंबर एट शुरू हो जाता है जिसमें बताया जाता है टेडी बर्ड जो है उसको एलिस से मोहब्बत हो चुकी हुई है। टेडी एलिस के साथ टाइम भी स्पेंड करता है, दोनों बोटिंग के लिए जाते हैं। फिर टेडी एलिस को प्रपोज करता है शादी के लिए। एलिस जो है वो मैरिज का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है, दोनों की शादी हो जाती है। अब जिस दिन शादी होती है उस दिन 3:15 एम, उसी दिन 3:50 एम को टेडी बर्ड को निकलना होता है अपने जी स्क्वायर ग्रुप के लिए, अपने काम के लिए। अब इनकी शादी पता कहाँ पे होती है? सबमरीन के ऊपर होती है, एक बोट के ऊपर होती है इनकी शादी। अच्छा, एनी हाउ 3:15 एम को इसको अपने काम के लिए निकलना होता है टेडी को। अब फोर एम फोर ए एम हो जाते हैं और फोर ए एम तक जो जी स्क्वाड होता है वो इसके डाउन स्टेयर्स पे इसका वेट कर रहा होता है। उन्होंने जो लड़का पकड़ा होता है अबूजर, वो कहता है मैं अबूजर नहीं हूँ, मैं अफजल हूँ, अबूजर स्वीडन के अंदर है। लेकिन अब जो टेडी बर्ट है और जी स्क्वाड ग्रुप है वो इसी चीज़ पर राजी हो जाता है कि चलो हमारे पास अबूजर नहीं है लेकिन अफजल है ना, हम अफजल को ही अबूजर के तौर पे मार देंगे। अब इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर जब शुरू होता है उसमें हम देखते हैं कि एलिस अपने फादर को विजिट करने के लिए जाती है मॉर्निंग में फ्रेंच कॉलोनी के अंदर, और वहाँ से हमें रिवील होता है कि इसकी मदर का नाम मार्गरेट भट्टी था जो कि कुछ ही टाइम अपने फादर के साथ रही थी। At the age of 12, Alice Bhatti is not sure if her mother has just passed away or had died in a traffic accident or left this world to become Yesu's eternal bride. She saw the coffin, walked behind it, joined in when they sang Pity on the soul of thy handmaid. अब यहाँ पे क्या होता है, बताया गया कि उसको नहीं पता, जब 12 साल की थी एलिस, उसको नहीं पता उसकी मदर की डेथ की हुई वजह क्या थी, लेकिन बाद में उसको रियलाइज होता है उसकी मदर की डेथ की वजह ये थी कि वो थ्रू आउट द डे इतना काम करती थी, इतना काम करती थी कि काम करते करते उसका एक ही घर के अंदर काम करते हुए ही डेथ हो गई थी। फिर इसके बाद दोबारा से स्टोरी शिफ्ट होती है अबू ज़र की तरफ कि जो जी स्क्वाड है अब वो नोट अबू ज़र को अपनी डेस्टिनेशन डेस्टिनेशन पे पहुंचाने के लिए तैयार है, मीन उसको मारने लगे हैं। टेडी वो इससे इंक्वायर करता है, इंक्वायरिंग करता है डिफरेंट क्वेश्चंस के अबाउट।
टैडी उसको मार मार के पूछता है कि जो रियल अबूजर है वो स्वीडन में है तो कहाँ पे है, तुम लोगों ने कैसे टेररिज्म किया, कैसे तुम लोगों ने थ्रेट फैलाया, कैसे तुम लोगों ने अटैक किया। और जब वो उसके ऊपर टीटी पिस्टल, इसकी नेम पिस्टल का नेम है, वो मारने के लिए अपनी पिस्टल ऊपर करता है, तब एक ब्लैक डॉग आता है और वो अटैक कर देता है टैडी के ऊपर, और वहां से जो अबूजर है वो भाग जाता है। इसके बाद स्टोरी दोबारा शिफ्ट होती है एलिस की तरफ। एलिस जो है वो स्वीट्स का बॉक्स लेके जाती है सिस्टर हिना अलवी के पास और वहां पे जाके उसको वो मिठाई देती है। सिस्टर हिना अलवी उसको कॉन्ग्रेचुलेट करती है और थोड़ी परेशान भी होती है। और यहाँ पे हिना अलवी बताती है कि तुम्हें पता है एलिस की मेरी तीन दफ़ा शादी हुई हुई है, दो दफ़ा एक ही आदमी से, एक दफ़ा किसी और से। मेरे हस्बैंड का नाम अलवी था। ये बाद में रिवील करेगी अलवी वाली बात। एनी how फिर दोबारा स्टोरी शिफ्ट होती है टैडी की तरफ। अब जो डॉग्स हैं उन्होंने टैडी को अराउंड से मतलब सर्कल के फॉर्म में क्या किया हुआ है, घेरा हुआ है और वो उसके ऊपर बाग कर रहे हैं। मलंगी को बड़ा गुस्सा आता है कि अबूजर भाग गया है और मलंगी को लगता है कि ये जो टैडी बर्ड था ना ये साथ मिला हुआ था अबूजर को, इसीलिए भगवाया है। फिर बाद में थोड़ा सा अपने आप को रिलैक्स करता है मलंगी और वो कहता है कि नहीं टैडी इसमें इन्वॉल्व नहीं था, ठीक है। और कहता है Teddy not worry as he was not Abuzar, क्योंकि मैं इनका इन परेशान होने की जरूरत नहीं क्योंकि वो नॉट अबूजर था, वो अबूजर नहीं था। एक्चुअली में उसका नेम अफजल था, अबूजर तो स्वीडन में है ना, तो इसलिए तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब टैडी वापस आता है घर, बहुत लेट आता है, वो अपना डिनर ऑलरेडी मलंगी के साथ कर चुका होता है। अब एलिस उसको नाराज होती है, उससे कहती है कि मैंने हमारे लिए खाना पकाया हुआ था, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी, तुम फिर भी खाना खाए हुए हो, तो अब मैं क्या करूंगी। फिर उसके बाद एलिस और टैडी जो आपस में टाइम स्पेंड करते हैं। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग एलिस नूर को बताती है कि उसकी शादी हो चुकी हुई है तुम्हारे ही फ्रेंड टैडी बर्ड से, हमारी शादी सबमरीन के ऊपर सबमरीन के ऊपर हुई थी, एक बोट के ऊपर हुई थी। नूर उसको मुबारकबाद तो देता है, लेकिन एक्चुअली में वो ज़्यादा अपनी मदर के अबाउट ना परेशान होता है क्योंकि उसकी मदर जो है लास्ट थर्टी सिक्स आवर्स से बहुत ज़्यादा ही सीवियर कंडीशन में होती है। अब उसके बाद एलिस अपने घर पे आती है तो अपने हस्बैंड की जॉब को लेकर बड़ा परेशान हो रही होती है और अपने हस्बैंड को अपनी जॉब चेंज करने के लिए भी कहती है। अब इस ड्यूरेशन में इन दोनों के दरमियान में एक हीटेड आर्ग्यूमेंट होना शुरू हो जाता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग एलिस दोबारा से हॉस्पिटल में है, वो सिस्टर हिना के पास है और दोनों, एलिस इस टाइम एटीन ईयर्स ओल्ड की है। अब दोनों कहाँ पे हैं, लेबरिंग रूम में है। अब वहाँ पे फोर्टीन आवर्स से दोनों लेबरिंग रूम में रह रहे होते हैं और उस ड्यूरेशन में जो बच्चा पैदा होता है ना, वो बच्चा बेसिकली डेड बेबी बॉय होता है। एलिस उस बच्चे को अपने साथ ले जाती है और यसू से प्रे करती है कि इस बच्चे को ज़िंदा कर दो, अगर ये बच्चा ज़िंदा हो गया तो इसको मैं अपने पास रखूंगी, इसको मैं अपना बना लूंगी, ठीक है। तो क्या होता है कुछ टाइम बाद वो बच्चा ज़िंदा हो जाता है। एक्चुअली में बच्चा ज़िंदा ही था, लेकिन वो टेम्परेरी ऐसा दिखाया गया था कि उसकी तबीयत नहीं ठीक थी, वो सांस नहीं ले पा रहा था। एनी how वो प्रे करती है तो बच्चा ज़िंदा हो जाता है उसकी प्रे से, ये लोग मानते हैं। फिर सारे के सारे लोग इसके पास आके, डॉक्टर की बजाय इसके पास आके अपना ट्रीटमेंट करवाते हैं। अब वो बच्चा हॉस्पिटल में ही होता है। एलिस वापस जाती है अपने घर में तो टैडी बट टैडी बर्ड उसको कहता है कि तुम अपने पेरेंट्स के पास कुछ डेज के लिए चले जाओ, क्योंकि मेरे पास प्रेशर बहुत ज़्यादा मेरे काम का और मुझे वो अपना काम अच्छे से करना है, मैं तुम्हारे साथ रह के उसको अच्छे से हैंडल नहीं कर पाऊंगा।
और कहता है मैंने कुछ देर के लिए अपने आप को हाइड करना तो मुझे उसके लिए कुछ पैसे भी दे दो। अब एलिस ऐसा ही करती है, वो वापस हॉस्पिटल में आती है नेक्स्ट डे। तो वापस हॉस्पिटल में आती है तो देखती है जो बच्चे की तो माँ थी ना, उसकी डेथ हो चुकी हुई है। वो तभी हो गई थी जब बच्चे को उसने डिलीवर किया था। अब कोई भी उस यंग बॉडी के लिए क्लेम करने के लिए आता ही नहीं है, फिर उस बच्चे उस बॉडी को वहीं दफना दिया जाता है। उसके बाद एलिस बच्चे को अपने पास रखती है और कहती है इस बच्चे को मैं अपने पास अडॉप्ट करना चाहती हूँ, लेकिन सिस्टर हिना अलवी कहती है कि तुम्हें इस बच्चे को अपने पास रखने के लिए पहले जितनी भी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं ना पेपर्स की, वो फिल करना होगी। ये सारी सारे सारे पेपर तुम सिर्फ अकेले नहीं करोगे, तुम्हारे साथ तुम्हारा हस्बैंड भी करेगा, तभी बच्चा तुम्हें मिलेगा। अच्छा, इसके बाद क्या होता है, जो टेडी बट होता है ना, वो फाइव डेज बाद वापस आता है अपने घर से घर। वो घर आके ना अपने कबर्ड में ना अपने इंपॉर्टेंट नोट सर्च कर रहा होता है। उसी ड्यूरेशन के अंदर ना उसको एक पोस्टर आता है, पोस्टर ऑफ क्राइस्ट, जो कि एलिस के पोर्शन में होता है। मीन्स अलमारी है, अलमारी की दो साइड्स हैं, एक एलिस की एक टेडी की। जब वो सर्च कर रहा होता है तो एलिस वाली साइड से उसको क्राइस्ट का पोस्टर नजर आता है, जिसको देख के बड़ा परेशान होता है। फिर अगले दिन वो हॉस्पिटल जाता है, नूर से पूछता है कि एलिस कहाँ पे है। नूर बताता है कि Alice is carrying a little baby with her and claiming that it is the result of a miracle. अब वो पूरी बात तो उसको बताता ही नहीं है, ये बताता है कि एलिस के पास एक बच्चा है जो कि एक मोजज़ा है। अब आधी बात सुन के टैडी को बड़ा गुस्सा आता है। पहली बात तो ये होती है, इसको वो क्राइस्ट का पोस्टर देखकर हैरानगी होती है, क्योंकि टैडी एक मुस्लिम होता है और उसको लगता है कि एलिस भी मुस्लिम हो चुकी हुई है आफ्टर मैरिज, लेकिन ऐसा नहीं होता। अब दूसरी बात, जब वो नूर के पास जाता है, उससे बच्चे के बारे में पूछता है, मतलब एलिस के बारे में पूछता है, तो नूर आगे से उसको बच्चे के बारे में बताने लग पड़ता है। अब टैडी को ये भी नहीं पता है बच्चा कहाँ से है, किसका है। टैडी बड़ा गुस्से में आ जाता है और गुस्से में आके फिर से वो एलिस भट्टी को ढूंढता है, लेकिन उसको एलिस नहीं मिलती। दोबारा से उसकी मुलाकात नूर से होती है और वह नूर के ऊपर और एलिस के ऊपर शक करते पूछता है अबाउट their relationship, कि उनका रिलेशनशिप क्या है। Noor and Alice has something got between them, Teddy thinks, Teddy सोचता है। He then shoot her left eye in fury, making him bleed. Sorry, he then shoot his left eye in fury, making him bleed and crying on the bed. वो नूर की भी बात पूरी नहीं सुनता और उसकी आंख में गोली मार देता है। अब उसके बाद दूसरी तरफ जो एलिस थी वो लिटिल बेबी के साथ बिजी होती है, उसके साथ खेल रही होती है। और जो हिना अल्वी होती है वो एलिस को अपने साथ ना अपने घर ले जाती है, क्योंकि टेडी बर्ड तो वहां पे आ नहीं रहा था। अब उसके बाद एलिस ने प्लान कर लिया कि टेडी तो आ नहीं रहा, मैं अपना घर ही छोड़ जाती हूँ। वो अपना घर छोड़ के चले गई थी हिना के पास। हिना उसको अपने साथ अपने घर में ले आई। जब हिना उसको अपने घर में लेके आती है ना, तो एलिस देखती कि हिना भी क्राइस्ट के पोस्टर को प्रे कर रही है। वहां से उसे पता लगता है कि हिना एक्चुअली में क्रिश्चियन है और हिना रिवील करती है कि हाँ, सोसाइटी के अंदर मुझे रहने के लिए मुझे मेरा नाम बदलना पड़ा था, क्योंकि सोसाइटी के अंदर जो माइनॉरिटी है उनको एक्सप्लॉइट किया जाता है, इसलिए मैंने मेरा नाम चेंज किया। मेरा एक्चुअली में जो नेम है वो हना था।
और बताते कि she married a Muslim twice, जिसका नेम अलवी था, तो उसी की नेम से मैंने अपना नेम अलवी लगाया। अब वहाँ दूसरी तरफ जो टेडी था वो इसी कंफ्यूजन में था कि वो बच्चा किसका है, और कहता है कि अगर एक कॉमन वार्ड बॉय जानता है इस बारे में तो it means कि पूरी दुनिया इसके बारे में जानती है। फिर मलंगी इसको एसिड देता है और कहता है टेडी को कि ये ट्राई, ये एसिड लो और मार दो। कहता है try this and she will always remember you, this is the only thing that will hurt as much as love hurts. फिर कहता है they need a driver cum bodyguard type person, work is a bit boring but the money is good, they They also have some business pending with your wife. They will protect you. You will get this to see the world. He leads him to gleaming surf, surrounded by four guards in black uniform. There is no number on the registration plate, just some words in bold red. Try it out. I hope you people get along, says Inspector Malangi, introducing Teddy to guards and keep the stuff away from your body. Make sure it does not spill. It's a preci- precious as gold. अब यहाँ पे क्या दिया गया है, उसको गार्ड भी प्रोवाइड किए कि गार्ड तुम्हारे साथ रहेंगे, तुम इस स्टफ को यूज़ करो, अपने ऊपर मत गिराना, ये बहुत प्रीशियस है, जैसे कि गोल्ड होता है, मीन्स एसिड दिया है लो और उसके ऊपर गिरा दो और उसको मार दो। अब दूसरी तरफ इसकी वाइफ का सीन दिखाया गया है कि वो जो वाइफ है वो बड़ा रेस्टलेस फील कर रही होती है। नेक्स्ट मॉर्निंग वो जब हॉस्पिटल में जाती है तो देखती है ज़ैनब बेयरली ब्रीथ कर रही होती है, ज़ैनब की तबीयत बहुत ख़राब होती है, ज़ैनब की डेथ हो जाती है चैप्टर नंबर थर्टी में। लेकिन ट्वेंटी नाइन में भी क्या है, ज़ैनब की तबीयत बहुत ख़राब है और जब वो ज़ैनब के पास पहुंचे तो नूर उसको बताता है कि टेडी आया था, वो तुम्हारी तलाश में था। फिर एलिस टेडी को सर्च करने के लिए निकलती है, लेकिन जब वो उसको सर्च करने निकलती है तो उसको एक बॉय नजर आता है, वही बॉय जिसका नाम नोट अबूजर होता है, और वो अ-, उस अबूजर के पीछे भागती है, लेकिन साथ ही जो लाइट्स थी सिग्नल की वो ग्रीन हो जाती है और वहां से फिर अबूजर निकल जाता है, उसको पकड़ नहीं पाती। फिर दोबारा नेक्स्ट चैप्टर आता है तो नेक्स्ट चैप्टर में हम देखते हैं कि जो ज़ैनब थी उसकी तबीयत ख़राब हो चुकी हुई है, जिसके बारे में यहाँ पे क्लियर वर्ड में नहीं लिखा। ये बताया कि उसकी आइज़ बंद, उसका मुंह, मुंह खुला, उसके मुंह में मक्खी जा रही है और मक्खी बाहर आ रही है और वो उस फ्लाइज को रोक नहीं पा रहा नूर, और नूर जो अपने मदर का डेथ सर्टिफिकेट भी लेने नहीं जा रहा, लेकिन उसको लेना है। वो कहता है लेना क्यों है कुछ समझ नहीं आ रहा, यानी कि अनसर्टेनिटी दिखाई गई है और एक्सेप्टेंस दिखाई गई है। अब उसके बाद क्या होता है, टेडी बर्ड के हाथ से वो जो बॉटल थी पॉइजन की, सल्फ्यूरिक एसिड की, वो एलिस के ऊपर गिर जाती है। लिखा है Teddy Bird barely manages to stop the bottle falling from his hand.
Are you blind? He curses the boy who bumps into him and then rushes past without apologizing. He can see Alice Bhatti under the old doctor. She stands in her white coat, oblivious to her surroundings, looking up into the sky. Teddy moves forward and stumbles, stumbles again. This time it's the legless beggar woman on the skateboard who grabs his right leg. God has blessed you with such a beautiful wife. Buy me some Xanax. The nights are becoming longer. As Teddy rummage, rummages through his pocket for some change, he wonders why everyone is looking up the sky. Old doctor जो है ये ट्री का नेम है। अब बेसिकली क्या हुआ, वो जो पॉइजन था, वो जो एसिड था, सल्फ्यूरिक एसिड, वो टेडी के हाथ से एलिस के फेस पे गिर चुका। एलिस की डेथ हो जाती है। फिर एपिलॉग होता है। एपिलॉग पे लिखा है an open letter to the congregation for the causes of saints the Vatican. Vatican कहते हैं पोप को, कंग्रेगेशन कहते हैं क्रिश्चियंस के जो होता नहीं है इज्तिमा, उनको कहते हैं, इकट्ठा होता है जो group. From Joseph Bhatti, Joseph Bhatti लिख रहा है, फ्रेंच क्लूनी प्लेस का नाम लिखा हुआ है। Our Holy Mother appeared on the 4th of September last year above the roof of the outpatient department of the Sacred Heart Hospital for all ailments after the gates of the hospital had been shut because it could not take in any more patients. बताया यह गया कि लोग ऊपर क्यों देख रहे थे, कहते ऊपर ऐसा हुआ था कि वर्जिन मैरी आई थी, उन्होंने साथ में अपने एक बच्चा पकड़ा हुआ था, वो अपेयर हुई और अपेयर होके वो अपने साथ एलिस को अपने साथ ले गई क्योंकि एलिस की डेथ हो गई हुई है। और इस पूरे चैप्टर के अंदर एलिस को होली के साथ क्रिएट किया गया, होली मदर के साथ एसोसिएट किया गया है। कहते हैं क्योंकि एलिस का करैक्टर प्योर था, एलिस के करैक्टर में कोई इम्प्योरिटी नहीं थी, इसीलिए अपने साथ ले गई। और फिर इसके इसके अंदर यही कहा गया कि एलिस को आप सेंट डिक्लेयर करें। और बिल्कुल बिल्कुल एपिलॉग के एंड पे कहता है and since sister Hina Bhatti Alice Bhatti's story can not be told without telling the story of her time at the Sacred, why not start the story when Alice Bhatti came to the Sacred looking for a job? कि क्यों ना शुरू से शुरू करें, कि शुरू से लेके अब तक शुरू करें तो कोई सोसाइटी जो है वो एलिस के साथ बुरा कर रही है, उसको एक्सप्लॉइट कर रही है, सो ऑन। तो आप फिर कहता है एंड पे एपिलॉग देने के बाद एंडिंग करके मींस दोबारा चैप्टर पढ़े तो आपको रियलाइज होगा किस तरह सोसाइटी ने उसको ह्यूमिलेट किया, उसको सप्रेस किया, उसको सब्जुगेट किया और एट द एंड उसको डेथ फेस करना पड़ी। और स्टोरी के एंड पे बिल्कुल जबरदस्त कोटेशन लिखी हुई है, love can bring you together but in the end you have to die alone. अब यहाँ पे क्या हुआ, मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, एलिस को मिसअंडरस्टैंडिंग हुई कि अब जो उसका हस्बैंड है टेडी बट वो वापस नहीं आएगा, वो चला गया। उसने आर्ग्यू भी किया लास्ट टाइम और लास्ट टाइम उसको अपने घर भी भेज दिया था कि मैं बिजी हूँ, मैं वापस नहीं आऊँगा, मैं ट्रिप पे जा रहा हूँ।
और यही सोच के फिर एलिस उसका घर छोड़ के आ गई थी मिस हिना के पास। मिसअंडरस्टैंडिंग और सेम वहाँ पे क्या हुआ, जब टैडी वापस आ गया टाइम से पहले ही, देखा उसकी वाइफ घर पे नहीं है और वो जब अलमारी देख रहा था उसको वहाँ पे जीसस का क्राइस्ट का पोस्टर मिला, तो वहाँ से उसको रियलाइज हुआ कि एलिस इसके साथ लॉयल नहीं है। फिर वापस गया तो उसको था कि नूर के साथ रही है पहले, तो समझा नूर उसका अफेयर चल रहा है और नूर ने भी उसको मिस इंटरप्रेट किया कि उसके पास एक बच्चा है, तो उससे भी बड़ा परेशान होता है अगेन ये हमारा करेक्टर टेडी बट। तो यहाँ से मिसअंडरस्टैंडिंग हुई और यहाँ से at the end you have to die alone और यहाँ पे स्टोरी हुई। एंड I hope ये लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। दुआ में खास याद रखिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में अगले लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।